Hello everyone, welcome back. कल आपका एग्ज़ाम है, I hope आपकी प्रिपरेशन सही चल रही होगी। कल आपका HP secretariat 692 code का एग्ज़ाम है। कुछ क्वेश्चन जल विद्युत परियोजना से मैं आपके लिए लेके आया हूँ। चलो शुरू करते हैं। ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको बताऊंगा जल विद्युत परियोजना से, एक क्वेश्चन शायद पूछा जाए इनसे, आप इसे देख लीजिए आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, भाभा जल विद्युत परियोजना कहाँ पे है? भाभा जल विद्युत परियोजना कहाँ पे है? वो है किन्नौर में। किन्नौर में इसकी उत्पादन क्षमता 120 मेगावाट, मतलब कि इसकी तीन इकाइयाँ लगाई गई हैं किन्नौर में, 40-40 मेगावाट की तीन इकाइयाँ, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बस्सी जल विद्युत परियोजना के बारे में। बस्सी जल विद्युत परियोजना है वो है जोगिंदर नगर में और इसकी उत्पादन क्षमता है 15 मेगावाट, सिर्फ एक इकाई है इसकी 15 मेगावाट की। ओके, थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है बिनवा जल विद्युत परियोजना। जल विद्युत परियोजना ये है बैजनाथ में। कहाँ पे? ये परियोजना कांगड़ा जिले में है, कांगड़ा जिले, जिला कांगड़ा, और यह है कहाँ पे? बैजनाथ में। और इसकी उत्पादन क्षमता 16 मेगावाट। इसके जो टोटल यूनिट कितनी इकाइयाँ लगाई गई हैं? 8 इकाइयाँ लगाई गई हैं दो दो मेगावाट की, ठीक है। अब करते हैं रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना। रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना दोस्तों ये है, ये परियोजना है लाहौल स्पीति में, कवाई लाहौल स्पीति के कोई एक क्षेत्र है कवाइली क्षेत्र में, वहाँ पे है। और इसकी उत्पादन क्षमता है दो मेगावाट की, दो मेगावाट की। और ये इसकी चार इकाइयाँ लगाई गई हैं, 0.5 मेगावाट की चार इकाइयाँ लगाई गई हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ लो, रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना। ये जो दोस्तों नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना है ये किन्नौर ज़िले में है, किन्नौर ज़िले में, और इसकी एक ही इकाई है और इसकी जो टोटल क्षमता है वो है 1020 मेगावाट। ओके दोस्तों, इम्पोर्टेंट है ये सभी। अब करते हैं पोंग बांध परियोजना। पोंग बांध परियोजना ये भी कांगड़ा में है, कांगड़ा ज़िले में, और ब्यास नदी पर है। देहरा से 35 किलोमीटर दूर पोंग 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 जो गांव है उसकी भूमि पर बनाया गया, मतलब कि कांगड़ा ज़िले में ब्यास नदी पर है। देहरा से कांगड़ा ज़िले में कोई एक गांव है देहरा, उससे 35 किलोमीटर दूर एक पोंग गांव है, वहाँ पे लगाई गई है ये परियोजना। ओके, और ये देश की सबसे ऊंची रॉक लिफ्ट डैम है, ठीक है।
जो पहाड़ों को काट के बनाया गया डैम है सबसे बड़ा। फिर से बात करते हैं, इसी को रिपीट करते हैं, आपके लिए बेनिफिट होगा। दोबारा खुद आप देखिए, जल्दी जल्दी करते हैं इसे। भाभा जल विद्युत परियोजना कहाँ पे? किन्नौर ज़िले में है और इसकी 120 मेगावाट है, तीन इकाइयाँ लगाई गई हैं। नेक्स्ट की बात करें, बस्सी जल विद्युत परियोजना। बस्सी जल विद्युत परियोजना कहाँ पे? जोगिंदर नगर में, 15 मेगावाट की एक इकाई है इसकी। बिनवा जल विद्युत परियोजना ये है बैजनाथ में, 16 मेगावाट मेगावाट का है और ये आठ इकाइयाँ लगाई गई हैं, आठ यूनिट है इनकी, <clears throat> दो दो मेगावाट की एक यूनिट की, ठीक है। तो अब करते हैं रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना। ये भी आपकी लाहौल स्पीति लाहौल स्पीति के कबायली क्षेत्र में है। 0.5 मेगावाट की चार इकाइयाँ लगाई गई और टोटल क्षमता दो मेगावाट की है। अब करते हैं नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना की। नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना ये है अपनी किन्नौर ज़िले में, उत्पादन है 1020 मेगावाट। अब कहते हैं पोंग बाँध परियोजना के बारे में। पोंग बाँध परियोजना ये कांगड़ा ज़िले में ब्यास नदी के देहरा से 35 किलोमीटर दूर पोंग गांव है, वहाँ पे लगाया गया है और ये देश का सबसे ऊंचा रॉक लिफ्ट डैम है, ठीक है, ये बताया। अब अब टेस्ट की बारी करते हैं, आप देखना ज़रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आएंगे आएंगे, एक क्वेश्चन फंस सकता है, ज़्यादा नहीं। पहला है चम चमोरा परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में है? वो है चंबा ज़िले में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है पार्वती परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है? <clears throat> जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार या उत्तर प्रदेश। ये है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना है और आपने बताना है किस क्षेत्र में लगाई गई है पार्वती परियोजना। ओके, पार्वती परियोजना किस क्षेत्र में आप बताइए कमेंट करके। एशिया की सबसे ऊंची रोंगतोंग जल विद्युत परियोजना प्रदेश के किस जिले में है? ऊना जिले में, शिमला जिले में, चंबा जिले में या किन्नौर जिले में? ये है किन्नौर किन्नौर जिले में। ओके, रोंगतांग जल विद्युत परियोजना कहाँ पे? किन्नौर जिले में। अब नेक्स्ट करते हैं हम बात। हिमाचल प्रदेश में सतलुज नदी पर निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना बनाई गई है? देखिए चार ऑप्शन दिए, नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना, गोविंद सागर जल विद्युत परियोजना, गिरना जल विद्युत परियोजना, दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना। इसका आंसर है नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना।
अब फिफ्थ की बात करते हैं। फिफ्थ है हिमाचल प्रदेश में जल विस्तार की दृष्टि दृष्टि से सबसे बड़ी नदी कौन सी है? ब्यास, यमुना, रावी, चिनाब। इसमें चिनाब आंसर है आपका दोस्तों। Chenab is important question. दोस्तों कल चार नवंबर है, कल आपका एग्ज़ाम भी है एचपी सेक्रेटरीट का। ओके, एचपी जी के अच्छे से घर जाना। इसमें से बहुत क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके, आई आएंगे इससे क्वेश्चन। बैंकिंग से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आजकल, बैंकिंग से बैंकिंग से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसके लिए भी मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा बैंकिंग के रिलेटेड, आपको चाहिए होगी तो मेरे को बता देना। ओके, और भी कई चीज़ें जो आपको करनी पड़ेगी आपके एग्ज़ाम निकालने के लिए, बहुत सी चीज़ें आपको बताया जाएगा आगे। Okay, thank you.